पुलिस ऑफिस के कैंपस के बीच तमाम पुलिसकर्मियों के सामने हुए हमले से सनसनी फैल गई। देखते ही देखते अधिवक्ताओं की भीड़ ने पुलिस कैंपस को घेर लिया। हालांकि किसी तरह पुलिस अधिकारियों ने इस मामले को शांत कराया है। पीड़ित अधिवक्ता ने बताया कि एक रेप के मामले की पैरवी करने सीओ हरपालपुर के यहां जा रहे थे, तभी रेप के मामले में आरोपियों ने उस पर हमला कर दिया। उसकी कनपटी पर तमंचा लगाकर पांच हजार एक सौ पचास रुपये की लूट भी की गई। हरदोई के पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आज दोपहर लगभग दो बजे ऐसा शोर हुआ कि अफसर अपने दफ्तर को छोड़कर बाहर कैंपस में आ गए। यहां अधिवक्ता कुलदीप यादव खुद पर हुए हमले को लेकर शोरगुल कर रहे थे। वहीं छह अन्य आरोपी उस पर हावी होते नजर आ रहे थे। live tv samachar के साथ विवेक तिवारी की रिपोर्ट।